कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Astro Sach पर। आपकी किस्मत का ताला खोल सकती है कि चार धाम धन दौलत खुशनुमा जीवन दिला सकती है। यह चावल दाल चावल से जुलाना, इनमें से कोई भी उपाय कर लोगी तो दूर कर सकते हो बसों की गरीबी। दोस्तों, किसी भी ताले को खोलने के लिए एक जाति की जरूरत होती है। ठीक वैसे ही आपकी किस्मत का ताला खोलने के लिए भी चावल की जरूरत होती है। Vastu Shastra में काले चावल को लेकर कुछ नियम बताए गए हैं। बस छोटी छोटी बातें ध्यान में रखनी है। जो लोग ये नियम नहीं अपनाते हुए अक्सर दुखी और परेशान रहते हैं। घर में पैसे आते हैं लेकिन दिखती नहीं है, निराश हो जाती है, तो शायद में छुपा होता है व्यक्ति की किस्मत का राज। कैसे आइए जानते हैं। दोस्तों, मामूली सी दिखने वाली चावलों का बड़ा महत्व होता है। लक्ष्मी पूजा के दौरान माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए में चावल लाई जाती है। हमारे यहाँ परंपरा रही है, नई बिहारी दुल्हन को चाबी का गुच्छा दिए जाने की। नई नवेली दुल्हन को लक्ष्मी माना जाता है। कुर्सी धन आगमन में शुभ कारक और धन रक्षक ही माना जाता है। किसी कारण घर की चाबियां उसी सौंपी जाती है। ताला चाबी हमें सुरक्षा प्रदान करते हैं। ताला प्रश्न है तो चावड़ा इसका उत्तर वास्तव में भी इससे बड़ा महत्व दिया गया है। को कहाँ ली किस दिशा में रखें, इससे उपाय करके लाभ कैसे पाएं, कौन से दरवाजे पर कौन सा ताला लगाना शुभ कारक होगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जाएगी। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। दोस्तों, बहुत से घरों में लोग जागरूक हो कहीं भी क्लिक करके रख देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तारीख को राहत का समय ताला अलग प्रकार का होता था, लेकिन इससे घर में कभी भी गरीबी, परेशानी, दुख, तकलीफ और बीमारी प्रवेश नहीं करेगी, ऐसा माना जाता था। दोस्तों को दिशा में सूर्य का स्थान कहा जाता है। अगर आपके घर का मुख्य द्वार उसी दिशा में है तो तांबे का ताला लगाना शुभ कारक होगा। ऐसा करने से घर की सुरक्षा बन जाती है, घर में चोरी की संभावना लगभग खत्म हो जाती है, घर परिवार पर आने वाले संकट भी चल जाते हैं। ज्योतिष में पश्चिम दिशा खुशहाली का स्थान माना गया है। इस दिशा में हमेशा लोहे के भारी नहीं लगाने चाहिए। जो ताला लगा रहे हैं उसका रंग काला होना चाहिए। ऐसा ताला लगाने से चोरी का खतरा टल जाता है और साथ ही घर में आने वाली सभी नकारात्मक ऊर्जा सकारात्मक ऊर्जा में बदल जाती है।
इस दिशा में घूमकर भी तांबे का ताला लगाएं, उसके विपरीत परिणाम मिल सकते हैं। ज्योतिष के अनुसार उत्तर दिशा में भीतर का ताला लगाना उत्तम माना जाता है। इससे घर सुरक्षित रहेगा, लेकिन इस दिशा में लगे धातु की तालिका रंग सुनहरा होना चाहिए। अगर आप पंच धातु से बना डाला दक्षिण दिशा लगाएंगी तो घर हमेशा सुरक्षित रहेगा और की सुख शांति बरकरार रहेगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि जेडीयू को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर बताइएगा। दोस्तों, काला जादू से एक खास उपाय आप कर सकते हैं जो आपकी किस्मत के द्वार खोल देगा। इसके लिए आप शुक्रवार की गली स्टील का ताला खरीद कर लाया। ताला खरीदते समय ध्यान रखें कि ताला पहले से बंद हो, उस थैली को खरीद कर उसे बिना होली बंद डिब्बे में ही घर ले आए। शुक्रवार की रात उस कमरे में रख दें जिस कमरे में आप सोचते हैं। इसके बाद दूसरे दिन यानी शनिवार की सुबह उठकर सभी दैनिक क्रियाओं से निवृत्त होने के बाद किसी नजदीकी मंदिर में जाकर काली की पूजा करें। सूर्योदय से पहले गए तो अति उत्तम मंदिर के द्वार पर इसी छोड़कर आ जाएगा। इस कार्य की चादरों को साथ में ही रखना है। माना जाता है कि अगर मंदिर का पुजारी या कोई भी व्यक्ति वहां पर आकर उस बंद ताले को खोलता है तो इससे आपकी बंद किस्मत के ताले खुल जाते हैं। बहुत ही चमत्कारी प्रयोग है। अनेक ग्रंथों में इसका वर्णन है। यह प्रयोग कभी विफल नहीं होता, शीघ्र और उचित परिणाम मिलते हैं। दोस्तों, अगर आपको लग रहा है कि आपको बिल्कुल भी किस्मत का साथ नहीं मिल रहा, आप अच्छे प्रयास करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन अपेक्षा अनुसार परिणाम नहीं मिल रहे हैं, आपकी उन्नति रुक गई है, सफलता कोसों दूर नजर आती है, तो आप जानती ही चाबी बनवाएं। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को समर्पित कर दें। माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करें। श्री नाम या फिर रोम ग्रीन फ्री हम इस मंत्र का जाप करें। कमल गट्टे की माला जपते हैं तो अति उत्तम। फिर इस चावल को शुक्रवार के दिन ही अपने गले में लाल धागे में धारण करें। इससे मां लक्ष्मी की असीम कृपा आप पर बनी रहेगी। आपकी किस्मत के ताले खुल जाएंगे। किस्मत आपका साथ देने लगी थी, उन्नति में आ रही रुकावट दूर हो जाए लाई जाएगी। यह उपाय महिला पुरुष कोई भी कर सकता है। चांदी की जगह सोने की चाबी धारण करते हैं तो अति उत्तम। आप अपने सामर्थ्य अनुसार चांदी या सोने की चाबी धारण करेंगे। अब काला जाने के बाद किस जगह चालू रखना चाहिए? दोस्तों, घर में उत्तर दिशा में चावल रखना सर्वोत्तम माना जाता है। उत्तर दिशा से ही मानी जाती है, या फिर आप पश्चिम दिशा में भी इसी रख सकते हैं।
किसी भी शुभ कार्य माना जाता है, लेकिन अगर आप चावल मां लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति के पास सकते हैं तो यह अध्ययन शुभ कारक होगा। ऐसे में मां लक्ष्मी की प्रार्थना करें कि हम घर की रक्षा की बागडोर पर सो रहे हैं। आप जिम्मेदारी लेकर हमें उपकृत करें। इस चावल से आप हमारे घर में धन दौलत की बहुस्तरीय करेगा। आपकी बहन अलक्ष्मी को घर में आने से रोकने सुख समृद्धि से हमारा घर भर देंगे, लेकिन यहाँ केवल तिजोरी या अलमारी की जागना ही रखें और हमेशा स्वच्छ हाथों से ही इसी उठाए या रखा गया पूजा करने वाला स्थान का सबसे पवित्र स्थान होता है। ऐसे में गंदी या हाथों से इन्हें उठाने से नकारात्मक ऊर्जा अधिक उत्पन्न हो सकती है। तुलसी के पौधे के पास में चावल रखने से घर में नकारात्मक ऊर्जा, अलक्ष्मी, दरिद्रता कभी भी घर में नहीं आते हैं। घर में अन्न धन की कभी कमी नहीं होती। चाबी को अपने गले में धारण करके भी रखा जा सकता है। चावल के साथ में मां लक्ष्मी का लॉकेट या फिर श्री यंत्र पहनेंगे तो यह अति उत्तम लाभ देता है। शादी के साथ मां लक्ष्मी का श्री यंत्र जहां है उस स्थान पर कभी भी दरिद्रता प्रवेश नहीं कर पाता। कई जगहों पर चाबी का गुच्छा घर की महिलाएं अपनी कमर से लटका कर रखती हैं। दोस्तों, घर में मौजूद चाबियां सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा भी पैदा कर सकती है। तो जानते हैं घर में जाधव को किन जगहों पर नहीं रखना चाहिए। घर की चाबियां ऐसी जगह पर जहां हर किसी की नजर पड़ती है वहां रखना अच्छा नहीं माना जाता था। घर पूरे परिवार की तरक्की और स्वास्थ्य के साथ जुड़ा होता है, इसलिए चादरों को रसोई घर में भी रखना नहीं चाहिए। Vastu Shastra के अनुसार चावल को खाने की मेज, कुर्सी या बच्चों के कमरे में रख देने से वह नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करते हैं। अगर कोई चावल बेकार है या किसी काम की नहीं है तो उसे तुरंत शहर से हटा दिया गया। यह धन हानि का कारण बन सकती है। जंग लगे या टूटते तारे और चाबियां घर में नहीं रखनी चाहिए, उन्हें तुरंत देना चाहिए। चाबी की लकड़ी की स्टैंड पर कमरे के उत्तर या पूर्व कोने में रखना उत्तम होता है। इससे अनेक शुभ फलों की प्राप्ति होती है। आज के ही बस ही दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर रहेगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाए जाता कि आने वाला नॉलेज केवल रेडियो आपको सबसे तेज।